देखिए क्वेश्चन ये कर रहे हैं, एक शहर की जनसंख्या इतना है, प्रति वर्ष दो परसेंट की रेट से बढ़े, तीन वर्ष के बाद शहर की जनसंख्या कितनी होगी। अभी शहर की जनसंख्या एक पच्चीस ट्रिपल जीरो है, पर साल दो परसेंट के रेट से बढ़े यानी कि एक सौ दो बटे सौ, ये हो जाएगा एक सौ दो बटे सौ और एक सौ दो बटे सौ। यही हमें कैलकुलेट करना है भाई। तो हम डिजिट एंड सम का इस्तेमाल करेंगे, क्यों, ये तीन जीरो है तो तीन जीरो यहाँ से काट देते हैं, नीचे में तो एक ही आ रहा है डिजिट एंड सम, तो कोई दिक्कत वाली बात है नहीं। अब देखो यहाँ पर डिजिट एंड सम कितना आ रहा है, यहाँ पर पाँच और दो सात और एक आठ, यहाँ पर डिजिट एंड सम तीन आ रहा है, यहाँ पर डिजिट एंड सम तीन, यहाँ पर भी तीन आ रहा है। अब देखो अठारह का चौबीस, तीन तिरी का नौ, यहाँ पर डिजिट एंड सम चार दो छः और यहाँ पर कितना आ रहा है नौ, तो नौ तो काट ही देंगे ना, नौ तो काट ही देंगे, तो डिजिट एंड सम कितना आ रहा है छः आएगा, ठीक है। डिजिट एंड सम आपका कितना आएगा, छः आएगा। एक बार मैं दोबारा से देख लेता हूँ, कितना हो जाएगा नौ और छः, सॉरी यहाँ पर नौ काटेंगे नहीं, मल्टीप्लिकेशन में चार दो छः इंटू नौ कितना हो जाएगा आपका चौवन, और चौवन का डिजिट एंड सम कितना आना चाहिए, नौ आना चाहिए। डिजिट एंड सम कितना आ रहा है, आना चाहिए नौ आना चाहिए, ठीक है। तो देख लेते हैं एक बार डिजिट एंड सम नौ किस में आ रहा है, तीन तीन छः छः एक सात और सात दो नौ और पाँच एक छः, तो यहाँ पर तो छः आ रहा है, ऑप्शन नंबर ये नहीं होगा। अगर मैं इसके इसको देखूँ तीन दो पाँच एक छः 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 बारह बारह और छः अठारह, अठारह का डिजिट सम नौ आया, यानी कि ऑप्शन नंबर दो हो सकता है, ठीक है। तीन एक चार और नौ तो इसको काट देते हैं, तीन एक चार चार और ये छः दस और आठ और एक नौ, ओ इसका भी आ रहा है भाई डिजिट एंड सम नौ इसका भी आ रहा है, तो हमें कैलकुलेट करना पड़ेगा भाई। अब आगे हम यहाँ से चेक नहीं कर सकते हैं, ठीक है, कैलकुलेट करना पड़ेगा। दो ऑप्शन को मैच कर रहे हैं कैलकुलेट, और कैसे किस तरीके से कैलकुलेट कर सकते हैं इस चीज़ को। देखो यहाँ पर क्या है एक सौ पच्चीस है, यहाँ पर हमें एक सौ दो मल्टी, इसको काट लेते हैं और छोटा करते हैं, पाँच से काटेंगे तो ये पाँच बार में जाएगा, पाँच से कटेगा ये तो बीस बार में जाएगा, ठीक है, और पाँच से कटेगा दो बार में, दो से कटेगा कितने बार में, दो इक्यावन बार में, दो से कटेगा दस बार में, दो से कटेगा कितने बार में, इक्यावन बार में, फिर दो से कटेगा ये पाँच बार में, दो से कटेगा एक इक्यावन बार में, ठीक है। ये वैल्यू होगी, यानी कि अप्रोक्सीमेशन यहाँ पर लगाया गया है। चलो कोई बात नहीं, अकाउंट का क्यू हमें निकालना पड़ेगा, अब यहाँ से देखिएगा, अगर मैं अकाउंट टू अकाउंट करता हूँ तो कितना हो जाएगा आपका, fifty one into fifty one करूँगा। अगर फिफ्टी वन को मैं पचास से मल्टीप्लाई करता हूँ तो पाँच और पंचा पच्चीस ये वैल्यू आएगा, और इसमें अकाउंट को ऐड कर दो तो ये हो जाएगा कितना वन और पाँच पाँच दस, पाँच एक छः और दो, यानी कि छब्बीस जीरो एक। और फिर हमें अकाउंट से मल्टीप्लाई करना है इसमें, तो क्यों ना हम इसको अगेन इसमें अकाउंट से मल्टीप्लाई करेंगे तो पाँच से मैं एक बार मल्टीप्लाई करता हूँ पचास से तो हो जाएगा जीरो और पाँच, और ये कितना हो जाएगा आपका जीरो तीस, पाँच दूनी का दस और तीन तेरह। अब इसमें हमें क्या करना पड़ेगा, छब्बीस जीरो एक ऐड कर देना पड़ेगा, छब्बीस जीरो एक तो हो जाएगा एक पाँच छः दो तीन एक, एक तीन दो छः पाँच एक, ठीक है। तो यही इस क्वेश्चन का क्या होगा भाई आपका आंसर होना चाहिए, एक तीन दो छः पाँच एक, ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। यहाँ पर शायद एक जीरो और होना चाहिए, ठीक है, चार जीरो होना चाहिए, तो आप यहाँ पर कर लीजिएगा तभी तो होगा, क्योंकि तीन जीरो तो यहाँ से कट जाएगा। और इसके बाद अगर मैं नहीं नहीं ठीक है, ये पाँच बचेगा नहीं, कट ही जाएगा। तो ऑप्शन नंबर बी जो है इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा।